दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों श्रेयस अय्यर ने दिया बड़ा बयान, कहा ऋषभ पंत की जगह धोनी की वापसी होगी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारी यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि श्रेयस अय्यर ने क्या बड़ा बयान दिया है, ऐसा क्यों कहा है कि ऋषभ पंत की जगह धोनी की वापसी होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को विश्व का सबसे बेहतरीन टॉप क्लास विकेट कीपर बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 2000 लाइक का है, तो दोस्तों धोनी को सपोर्ट जरूर करें, इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया। यह मुकाबला दिल्ली के अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया। इस टी ट्वेंटी मैच में बांग्लादेश के कप्तान महमदुल्लाह ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत काफी खराब रही। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले ही ओवर में दो चौके जड़े, लेकिन इसी ओवर की अंतिम गेंद पर पवेलियन लौट गए। श्रेयस अय्यर ने आते ही तेजी से रन बनाए, लेकिन 13 गेंदों में 22 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। साथ ही में दोस्तों शिखर धवन ने भी धीमे बल्लेबाजी की और 42 गेंदों में 41 रन बनाकर आउट हो गए। दोस्तों, इसके बाद शिवम दुबे और ऋषभ पंत भी कुछ खास प्रभाव नहीं छोड़ पाए, लेकिन वॉशिंगटन सुंदर और कृणाल पांड्या ने अंतिम दो ओवरों में 30 रन जोड़कर टीम को 6 विकेट पर 148 रनों तक पहुंचा दिया। एक सौ उनपचास रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरे बांग्लादेश की टीम की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। पहले ही ओवर में लिटन दास का विकेट गिरा, फिर नईम और सौम्य सरकार ने पारी को संभाला। दोनों ने दूसरे विकेट के लिए 46 रनों की साझेदारी बनाई। दोस्तों, अनुभवी मुशफिकुर रहीम ने पारी को संभालते हुए मैच में नाबाद 60 रन बनाए और इस तरह से बांग्लादेश ने पहला टी ट्वेंटी मुकाबला अपने नाम कर लिया। वहीं पर दोस्तों मुशफिकुर रहीम को उनके बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से मैन ऑफ the match का अवार्ड भी दिया गया। दोस्तों, धोनी का उत्तराधिकारी माने जाने वाले ऋषभ पंत ने पहले टी ट्वेंटी में फ्लॉप साबित हुए। उन्होंने टेस्ट क्रिकेट जैसी बल्लेबाजी करते हुए 27 गेंदों में 26 रन बनाए और खराब शॉट की वजह से आउट भी हो गए, जिसके बाद कई सारे दिग्गज फिर से एक बार ऋषभ पंत पर गुस्सा हुए हैं।
अब दोस्तों बांग्लादेश के खिलाफ दिल्ली में खेले गए पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में जब ऋषभ पंत ने डीआरएस के लिए कप्तान रोहित शर्मा को सहमत किया, लेकिन जैसे ही अंपायर ने भारत का रेफरल खारिज किया तो दर्शकों की ओर से लगातार धोनी धोनी के आवाज़ें आने लगे। धोनी डीआरएस लेने में महारत रखते हैं और इस मामले में उनके अधिकतर फैसले सही साबित होते हैं। अब दोस्तों इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों खराब प्रदर्शन करने की वजह से ऋषभ पंत को लेकर श्रेयस अय्यर ने बड़ा बयान दिया है। जी हां दोस्तों, श्रेयस अय्यर ने कहा कि ऋषभ पंत टी ट्वेंटी के सबसे खतरनाक बल्लेबाज माने जाते हैं, लेकिन उन्होंने पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में जिस तरह से प्रदर्शन किया है वह काफ़ी ज़्यादा निराशजनक है, जिसकी वजह से हमें हार का मुंह भी देखना पड़ा है। क्योंकि ऋषभ पंत जिस बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं उस तरह का प्रदर्शन उन्होंने नहीं किया है और हमें लगता है कि अनुभवी विकेट कीपर की हमें अभी फ़िलहाल में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो कि महेंद्र सिंह धोनी है और महेंद्र सिंह धोनी को जल्द ही मैदान में वापसी करनी चाहिए। उसका अनुभव भी बहुत सारा युवा खिलाड़ियों को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। महेंद्र सिंह धोनी अगर उस पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में मैदान पर होते तो शायद हम यह पहला टी ट्वेंटी मुकाबला जीत पाते। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर श्रेयस अय्यर ने साफ-साफ कह दिया है कि उन्हें ऋषभ पंत की जगह धोनी की वापसी होनी चाहिए, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी का अनुभव जो है टीम इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और मददगार साबित होता है। तो ऐसे में दोस्तों क्या आप भी श्रेयस अय्यर की राय से सहमत हो क्या? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही में हमें बताएं कि ऋषभ पंत और महेंद्र सिंह धोनी में वर्ल्ड का सबसे बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज कौन है, उसका जवाब भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही में दोस्तों अभी तक आपने यहाँ पर धोनी को सपोर्ट नहीं किया तो नीचे जाकर अभी के अभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। दोस्तों इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों कृणाल पांड्या ने दिया बड़ा बयान, कहा ऋषभ पंत की जगह धोनी की वापसी होगी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कृणाल पांड्या ने क्या बड़ा बयान दिया है, साथ ही में उन्होंने ऐसा क्यों कहा है कि ऋषभ पंत की जगह धोनी की वापसी होगी और क्या सच में मैदान पर महेंद्र सिंह धोनी की वापसी होने वाली है। तो सभी सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें और दोस्तों अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ विकेट कीपर बल्लेबाज और कप्तान मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 1000 लाइक का है, तो दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी को सपोर्ट जरूर करें।
इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच तीन टी मैचों की सीरीज का पहला टी मुकाबला खेला गया। यह मुकाबला दिल्ली के अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया। इस टी मैच में बांग्लादेश के कप्तान महमदुल्लाह ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत काफ़ी खराब रही। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले ही ओवर में दो चौके जड़े, लेकिन इसी ओवर की अंतिम गेंद पर पवेलियन लौट गए। श्रेयस अय्यर ने आते ही तेजी से रन बनाए, लेकिन तेरह गेंदों में 22 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। साथ ही में दोस्तों शिखर धवन ने भी धीमे बल्लेबाजी की और 42 गेंदों में 41 रन बनाकर आउट हो गए। दोस्तों इसके बाद शिवम दुबे और ऋषभ पंत भी कुछ खास प्रभाव नहीं छोड़ पाए, लेकिन वॉशिंगटन सुंदर और कृणाल पांड्या ने अंतिम दो ओवरों में 30 रन जोड़कर टीम को छह विकेट पर 148 रनों तक पहुंचा दिया। एक रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी बांग्लादेश की टीम की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। पहले ही ओवर में लिटन दास का विकेट गिरा, फिर नईम और सौम्य सरकार ने पारी को संभाला। दोनों ने दूसरे विकेट के लिए 46 रनों की साझेदारी बनाई। दोस्तों, अनुभवी मुशफिकुर रहीम ने पारी को संभालते हुए मैच में नाबाद 60 रन बनाए और इस तरह से बांग्लादेश ने पहला टी मुकाबला अपने नाम कर लिया। वहीं पर दोस्तों मुशफिकुर रहीम को उनके बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से मैन ऑफ the match का अवार्ड भी दिया गया। दोस्तों, धोनी का उत्तराधिकारी माने जाने वाले ऋषभ पंत ने पहले टी में फ्लॉप साबित हुए। उन्होंने टेस्ट क्रिकेट जैसी बल्लेबाजी करते हुए 27 गेंदों में 26 रन बनाए और ख़राब शॉट की वजह से आउट भी हो गए, जिसके बाद कई सारे दिग्गज फिर से एक बार ऋषभ पंत पर गुस्सा हुए हैं। दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ दिल्ली में खेले गए पहले टी मुकाबले में जब ऋषभ पंत ने डीआरएस के लिए कप्तान रोहित शर्मा को सहमत किया, लेकिन जैसे ही अंपायर ने भारत का रेफरल खारिज किया तो दर्शकों की ओर से लगातार धोनी धोनी के नारे और आवाज़ें आने लगी थी। धोनी डीआरएस लेने में महारत रखते हैं और इस मामले में उनके अधिकतर फैसले सही साबित होते हैं। अब दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों खराब प्रदर्शन करने की वजह से दोस्तों यहां पर ऋषभ पंत को लेकर कृणाल पांड्या ने बड़ा बयान दिया है। जहां दोस्तों कृणाल पांड्या ने कहा कि ऋषभ पंत टी के सबसे खतरनाक बल्लेबाज माने जाते हैं, लेकिन उन्होंने पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में जिस तरह से प्रदर्शन किया है वह काफ़ी ज़्यादा निराशाजनक है, जिसकी वजह से हमें हार का मुंह भी देखना पड़ा है, क्योंकि ऋषभ पंत जिस बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं उस तरह का प्रदर्शन उन्होंने नहीं किया है और ख़राब प्रदर्शन और ख़राब शॉट के चलते ऋषभ पंत हर बार आउट होकर चले जाते हैं। हमें लगता है कि हमें अनुभवी विकेट कीपर बल्लेबाज की ज़रूरत है, जो कि महेंद्र सिंह धोनी है, और महेंद्र सिंह धोनी को जल्द ही मैदान पर वापसी करनी चाहिए और उनका अनुभव भी युवा खिलाड़ियों को देना चाहिए। तो ऐसे में दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी ही हैं जो दुनिया के सबसे बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर कुणाल पांड्या ने महेंद्र सिंह धोनी को लेकर कहते हुए कहा कि अगर धोनी पहले टी ट्वेंटी।